एक बार नारत जी हन्मान जी के पास आ गए अयुद्या में अयुद्या में हन्मान जी बैठे दरवाजे पर उसी समय नारत जी आ गए नारत जी बोले हन्मान जी जी बता एक बात बता तुम ज़्यादा भक्त हो या हम अनमान जी बोले अब हम क्या बता दें हम तो जो हैंसों हैं एक काम करो आपको जादा ही पूछने का सौक है भगवान विश्णू के पास क्या भगवान विश्णू के पास एक डाइरी है उसमें भक्तों के नमर सहत नाम लिखे हैं जो जितना करीब का भक्त है उसका उतने ही नाम लिखा हुआ है च Jakar के प्रणयाम किया भगवान वृष्णु ने लच चाहा कहो नारज जी कैसे आना वुगा विष्णु जी बोले महराद हमने सुना आपके पास उभाद का पोई रजश्टर है temptation भिष्नु भगमान वले न्रडु पू्टा लिके मन में सोचने लगे हम तो भहिया पहले नमबर पर zooming बापस अ्युद्या में आए हanuman जी तो 반क राम सिटाराम शीताराम सिटाराम शीताराम शीताराम नारजी आये हनमा만 जी जय हो अनमान जी बूले जय तो ठीक है गय हो ऊपर विशनु भ्गमान के पास जए हैं जा निकला crappy बोरान मानों तो सभी बताएं ठाहं बताव घुमारा नाम तो पहले नमबर पर तू म다면 बलेक लिस्ट में हो तो मारा नाम नहीं है अनमान जी बोले माल लिया अनमान जी बोले नारज जी एक और बात बताएं आपने एक छोटी डायरी देखी भगमान के पास एक रजस्टर है एक मिनी डायरी भी है वो चेक की नारज जी बोले नहीं हमने तो के बर रजस्टर भर चेक किया जाओ वो मिनी डायरी चेक करो अब नारजी का दिमाग खड़ा यह मीनी डायरी किया है नारजी उपर आए भगमान भिश्णी को भर से प्रणाम किया सरकार हमने सुना आपके पास रजस्टर भी है कोई मीनी डायरी भी है भगमान बोले जेब में है भगमान में जेब सी निकाली लो पड़ो जैसे नारजी ने लिए जैसे ही पेज पड़ताया पहला नाम हनमान जी का नारजी बोले हमें मामला समझ में नहीं आया भगमान बोले उस वाले रजस्टर में पहला हमारा नाम मिनी डायरी में पहले हनमान जी का नम हमें मामला समझ में नहीं आया भगमान में बहुत प्यारा चलेगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेन नोटिफिकेशन को आल पर सेट करना ना भूलें जैस्त्री गाम